नमस्ते, मैं हूं आपका दोस्त Gamer Sky और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस वॉक थ्रू में जिसका नाम है Pokemon Giratina's Legend. पिछली बार हम लोगों ने हमारी नई जर्नी इस रीजन में स्टार्ट की थी और हम लोगों ने शिमरिंग टाउन क्रॉस करके रूट वन, रूट टू ऐसे एक्सप्लोर करते करते यहाँ ब्रीजी टाउन में आ चुके थे, ब्रीजी, ब्रीजी टाउन। और एक लेडी ने, जिसके I think वो वही लेडी थी जिसके लड़के को स्टीव ने बचाया था वो वाइल्ड ग्राउलिथ के हाथों, तो उन्होंने यहाँ पर आके एक क्विलफिश का कोई अटैक यूज़ किया और जो बोल्डर ब्लॉक वे था वो यहाँ से हटा दिया। अभी हम जा सकते हैं Route 3 की तरफ, जिसके कारण तो चलिए जर्नी में आगे बढ़ते हैं Route 3 की तरफ। यहाँ पर है डेड एंड। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ लेवल अप्स दिखा देना चाहता हूँ और कुछ चेंजेस जो आपने ऑलरेडी स्क्रीन पर देख लिए होंगे। ग्राउलिथ है लेवल 16 पर, पीजी है लेवल 12 पर और सी डॉट है लेवल 13 पर। पीजी मिला मुझे रूट 1 पर और सी डॉट मुझे मिला है रूट 2 पर। और अगर आपके पास कोई और चॉइसेस है टीम के लिए तो आप मुझे बता सकते हो, अदरवाइज़ मैं अपनी चॉइसेस के साथ ही जाऊंगा। और रूट 1 पर मुझे ज़्यादातर कर की बग पोकेमॉन्स ही आ रहे थे, कैटरपी, वीडल या वर्मपल। पीजी आया सिर्फ एक बार, मैंने पकड़ लिया। रूट 2 पर मुझे अलग-अलग पोकेमॉन आए, आ, उसमें अपना वो क्रिकेटून था। क्रिकेटून का पहला स्टेज क्या है वो, आ, क्रिकेटून, क्रिकेटॉट, क्रिकेटॉट, क्रिकेटॉट आया था मुझे, पुचियाना आया था, जिगजैगोन आया था। मैंने जिगजैगोन को भी पकड़ लिया है एज एन एच एम स्लेव, अगर ज़रूरत पड़ी तो, अदरवाइज़ नहीं, हम बाकी के पोकेमॉन के साथ ही जाएंगे क्योंकि मुझे मालूम नहीं ग्राउलिथ या सी डॉट में कोई कट सीखता है कि नहीं, तो प्रॉब्लम हो सकता है। कितना बड़ा गेम है ये मुझे खुद को मालूम नहीं है, तो इसलिए मैंने जिगजैगोन को सेफ्टी साइड पकड़ लिया है। वहाँ पर गल्पिन भी है, अगर आप गल्पिन पकड़ना चाहते हो गल्पिन पकड़ सकते हो। अलग-अलग चॉइसेस उस रूट पर अवेलेबल है। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं हमारी जर्नी और ये हमारा आज का पहला बैटल। ओके, सेंचुरी लेवल 10, अच्छा है, मैंने लेवल अप कर लिया। हम जाएंगे बाइट के साथ, मैं जाऊंगा नहीं पीजी यूज़ करने वाला था मगर ठीक है, एम्बर है ना। ओके, ओ हाइकर, ओके मचॉप यूज़ कर रहा है, मुझे लगा एज यूजुअल रॉक टाइप, मगर फिलहाल तो नहीं। माचॉप गया। नेक्स्ट है मेडिटाइट। हाँ चलो पीजी जाओ, हम जाएंगे गस्ट के साथ। कंफ्यूजन, सुपर इफेक्टिव, डिटेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक और डिटेक्ट फेल्ड, इजी, मेडिटाइट गया। अच्छा एक्सपी मिला यहाँ पर। फिर से हीट स्ट्रॉन्ग गई है।
पॉलीगॉन, और हम जाएंगे एम्बर के साथ ही, क्योंकि सूर्य देवता हमारे साथ है। Sunlight is strong. O, agility के कारण वो स्पीड अप हो गया उसका, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक और ट्रेनर को हमने हरा दिया। अरे यार, सूरज देवता चला गया। यहाँ पर माइनन है, अगर आप च-, लेना चाहते हो अपनी टीम के लिए तो आप ले सकते हो। मैं जानबूझ के रिपेल यूज़ नहीं कर रहा हूँ ताकि मुझे भी पता चले कि कौन से कौन से पोकेमॉन अवेलेबल है इस गेम में, और आपको भी। ओ ओके, तो वो ग्रंट्स आगे बढ़ रहे हैं किसी को तो लेकर। I think वो वही है ना, क्या है उसका नाम? ईथन, ईथन, ईथन। ओके, ये तो बैटल नहीं कर रहा चच्चा। स्काई, ओ स्टीव, हेलो। ओ, उसको वो लड़की मिली जिसने वो बोल्डर स्मैश किया था। शायद स्टीव भी हमारी मदद करेगा। यस, let's see. Okay, क्या ही ग्राफिक्स है। टैग बैटल, ज़ूबैट और मैग्नेमाइट। अ, मेरे एक सलाह लोगे स्टीव? अगर उसकी स्टडी एबिलिटी होगी तो तुम भी मैग्नेमाइट के पीछे जाओ, नहीं ये स्टडी एबिलिटी तुम ज़ूबैट के पीछे जा सकते हो। कंफ्यूज कर दिया उसने। हर्ट योरसेल्फ। ओहो, leech life, snap out of confusion. गया ज़ूबैट, ग्राउलिथ 17 पर, और दोनों ग्रंट्स को हरा दिया। ओ, कुछ तो हो रहा है अंदर। ओ, मैसिव ट्रेमर, जियोवानी में भी, मे बी ऐसा मुझे लगता है, अलग नाम भी हो सकता है उसका। ओ, स्टीव को पहचानता है ये? ओके, मेरा भी नाम पूछ लिया। ओके, मेरे साथ बैठो। ओके, लगता है स्टीव को उसने हरा दिया बैटल करके, और अभी मुझसे बैटल कर रहा है वो। बाप रे, हम भी हारने वाले हैं। हम किस खेत की मूली। अभी हमारे पास 6 पोकेमोन होते तो भी कुछ प्रॉब-, है, फर्क नहीं पड़ता यहाँ पर।
जाओ बाइट के साथ, कोई फ़ायदा नहीं है। ओके, हम वापस आ चुके हैं अपने घर में शायद। ओके, एगाटा के घर पे है। ओके, Team Rocket का बॉस ही होगा वो, मुझे गारंटी है। ओके, पीसफुल सिटी आ चुके हैं हम लोग शॉर्टकट तरीके से, don't know how, मगर आ चुके हैं पीसफुल सिटी। यहाँ पर सब कुछ पीसफुल ऐसा लग तो रहा है। ये घर ब्लॉक, ओके घर पे भी कोई नहीं है। ओके, ऑब्टेन पाको, thank you. ये किसका घर है मालूम नहीं। पाको मतलब पैकेट मिलेगा कुछ तो मुझे, सब मेरा मानना है पर्सनली। हील कर लेता हूँ एक बार, मैप देख लेता हूँ एग्जैक्टली हम है कहाँ पर अभी। डायरेक्टली पीसफुल सिटी आ गए हम लोग, ब्लू फॉल्स जाने की ज़रूरत नहीं आ पड़ी। ओके, यहाँ पर है रूट फोर जो कि अवेलेबल है सिर्फ सर्फ के साथ, तो पोपट ही हुआ, और रॉक क्लाइंब के साथ। ओके, तो ठीक है, हमें चुपचाप पीसफुल सिटी एक्सप्लोर करनी पड़ेगी फिर। चलो फिर ये जिम ट्राई करें, ये जिम ही है ना, वो साइन भी नहीं है जिम का। ये है पीसफुल का gym leader, I mean gym guider, whatever. देखते हैं क्या डिफिकल्टी है पीसफुल सिटी जिम लीडर की। बस ख़त्म, आगे कैसे जाऊं फिर? कुछ तो होगा ना आगे जाने के लिए। वाटर टाइप पोकेमॉन चाहिए क्या? पीसफुल सिटी डोव पेस। ओके, आगे बढ़ने की, I mean आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं। ओके, स्नोरलैक्स यहाँ से हट चुका है, मगर मैं सर्फ ना होने के कारण आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ उस गेम में, I mean उस जिम में। तो let's see, फिर से पीछे जाके देखते हैं वो केव में अभी हम जा सकते हैं कि नहीं। ओके, ओके Team Rocket के कारण ये एरिया है ब्लॉक। तो अभी हमारे पास क्या चांस है जिम का? ये भी होम टाउन वापस जाए, कुछ तो पैकेज जैसा मिला है ना हमें की की आइटम। चलो एक बार होम टाउन जाके आते हैं फिर। क्या ही कर सकते हैं अभी फिर भी। ओके होम टाउन आ चुके स्टीव तो घर पर नहीं है। लैब में देख लो। लैब में भी कुछ नहीं। फिर एक बार घर पर देख लेते हैं। अदरवाइज मैं आऊँगा फिर एक मिनट में। नहीं, मम्मी तो पोकेमॉन हील करके दे रही है। तो मैं आया दो मिनट में जस्ट फिगर आउट कि एग्जैक्टली जाना कहाँ पर है। ओके तो मैं वापस आ चुका हूँ। हमें पीसफुल सिटी के जिम लीडर को ही चैलेंज करना है, मगर उसके लिए हमने एक गलती कर दी जिसके कारण हम चैलेंज नहीं कर पाए। और वो गलती ये थी कि हम लोगों ने एक ट्रेनर को देखा ही नहीं, जो कि वहाँ पर था एक्चुअली। और मुझे लगा कि कोई नहीं है, सर्फ के अलावा जा नहीं सकते, तो इसलिए हम वापस आ गए थे। मगर नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ पर ट्रेनर है, हमने देखा नहीं। चलो मैं आपको दिखा देता हूँ वो। ओके, मैं बोला मैं ऐसे कैसे हो सकता है कि इतने जल्दी ख़त्म कैसे होगा? मैं तो क्लियर कट बोल देते ना, अल्फ़ा वर्जन है ये अभी भी, कि भाई तुम लोग एक दो घंटा खेलोगे तो भी ख़त्म हो जाएगा गेम, ऐसा कुछ बोला ही नहीं था। ओके, Peacefully City आ चुके हैं। मैं मैं आपको दिखाता हूँ वो ट्रेनर है कहाँ पर, जो हम लोगों ने मिस कर दिया था। ये रहा वो ट्रेनर, दिखा आपको? हम लोग ऐसे ही आगे जा रहे थे ना, ऐसे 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 ऐसे, इससे बात करो ये तुम लोग का बैटल स्टार्ट हो जाएगा, gym battle. Okay, Magikarp bite है तो कोई प्रॉब्लम नहीं हमें। विंगल फ्लिंच्ड, अच्छी बात है। नेक्स्ट है टेंटाकूल, कंटिन्यू करेंगे।
सुपरसोनिक मिस, अरे सुपरसोनिक इस बार हिट हुआ, खुद को हर्ट, फिर से खुद को हर्ट, स्नैप आउट, अच्छी बात है। ओके, एक जिम ट्रेनर हो गया। अभी वो हमारे लिए एज अ ब्रिज का काम करेगा। I think मैंने किसी भी पोकेमॉन के पास ग्रास टाइप मूव नहीं, if I am not wrong. ये ग्रास टाइप है मगर उसके पास ग्रास टाइप मूव नहीं है। पोशन यूज़ करता हूँ एक, कंटिन्यू करते हैं। ओके थैंक यू तुम्हारी हेल्प के लिए। बाकी तो कोई नहीं है यहाँ पर, सो एक नीचे वाला ट्रेनर ही है, मतलब उससे बैटल करनी है। ओके, दो पोकेमॉन यूज़ करेगा, पहला है शेल्डर, हम जाएंगे एम्बर के साथ। पार्टली वो सुपरसोनिक बाइट यूज़ किया, अच्छी बात है। कॉर्फिश, जाओ सी डॉट। I know तुम्हारे पास कोई मूव नहीं है मगर तुम्हारे पास है नेचर पावर। अपने नेचर पावर डायरेक्टली सर्फ यूज़ कर रहा है इधर, जो कि किसी काम का नहीं है वैसे देखा जाए तो। ठीक है, फिर जाओ बाइट के साथ। यही एक अटैक है जो आप तुम यूज़ कर सकते हो। सर्फ ही हो रहा है नेचर पावर, बहुत क्लोज, अपने इवोल्यूशन से भी बहुत क्लोज है वो। वो क्या मेरे और जिम लीडर के बीच में है वो, मगर ठीक है मैं पहले जाके हील अप करके आता हूँ। आया मैं, ओके यहाँ पर ही आना आने का था। Thank you. चलो अभी जिम लीडर को चैलेंज करेंगे। ओके ओके, आगाटा ही जिम लीडर है, मुझे नहीं मालूम था।
हमारा official gym badge challenge leader Agata दो पोकेमोन यूज़ करेगी। पहली है अजूरिल, क्यूट चार्म एबिलिटी हो सकती है तो मैं सेफ्टी के लिए सी डॉट के साथ जाऊंगा। बाइट यूज़ करूंगा मैं, क्योंकि अगर ये यूज़ करने गया तो सर्फ ही हो जाएगा वो। अरे यार कुछ डैमेज नहीं मिला उसको। ओके पोशन, कोई प्रॉब्लम नहीं। स्पेशल अटैक इंक्रीज, सर्फ के लिए काम में आएगा, बाकी कुछ नहीं। इजी। पोशन एक और, मैं भी एक पोशन दे ही देता हूँ। हम क्यों बिना बात के रिस्क ले। मैं मेरे स्पेशल अटैक इंक्रीज करके रहूँगा। इजी क्रिटिकल हिट, अजूरिल तो गई। सी डॉट को भी एक्सपी मिली चौदह पर सी डॉट। नेक्स्ट है उसका Qwilfish, poison point ability के चांसेस हंड्रेड परसेंट। सर्फ अच्छा डैमेज दे रहा है। I think मेरा स्पेशल अटैक इंक्रीज हुआ इसलिए डैमेज मिल रहा है उसको। इससे पहले वो खुद का डिफेंस बढ़ाए, मैं अपना स्पेशल अटैक इंक्रीज करके उसको हरा देता हूँ। उसके दो पोर्शन ऑलरेडी वेस्ट हो चुके हैं, तो वैसे भी वो कुछ कर नहीं सकता यहाँ पर ना उसका ट्रेनर। क्विलफिश भी गया, मस्त एक्सपी मिला और हमने पहले जिम लीडर को हरा दिया है। What Seedot is evolving, और हमारा सी डॉट अपने सेकेंड स्टेज में इवॉल्व भी हो रहा है, जो कि अच्छी बात है। Congratulation, your Seedot evolve into Nuzleaf. Okay, पहला बैच मिला, कैस्केड बैच जैसा दिख रहा है वो मुझे। ओके, कोई टी एम फी एम नहीं मिला मुझे, टी एम शी एम कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, इससे बात करोगे एक बार फिर से, जिम ट्रेनर कुछ अलग बोल रहा होगा तो किसको मालूम। ओह, राइवल भी आ गया।
<laughs> लगता है नाराज़ है कि हमने पहले बैटल किया। ओके राइवल चैलेंज भी तुरंत, ठीक है। अच्छा मेरा ग्राउलिथ को मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है बैटल में। मैं जाऊँगा बाइट के साथ। यॉन ओके ड्रटीनी वापस आ जाओ। नजलीफ तुम ट्राई करो। Let's see अभी तुम्हारा नेचर पावर क्या है। स्टन स्पोर कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि उसके एबिलिटी आई थिंक ये है ना, कुछ तो शेड स्किन ऐसी कुछ तो एबिलिटी है उसकी, कोई फ़ायदा नहीं है वैसे देखा जाए तो। शेड स्किन बोला ना मैंने। बाइट के साथ जाता हूँ मैं। अरे यार वापिस आ तू हरामखोर, मेरा टाइम वेस्ट कर रहा है तू। कांट बी स्विच। अरे यार रैप अटैक यूज़ किया उसने। ठीक है चल मार डाल बाबा, पूरा मार डाल। अरे यार फ्री हो गया था रैप से नजलीफ। फ्री हो गया हूँ रैप से फिर से। वापस आ जाओ पहले यूज़ करो बाइट, थंडर वेव, पोशन। मुझे मालूम था इसलिए मैंने अब तक उसको पैरालाइज हिल दिया नहीं। उसके पास भी एक सी डॉट है। इजी। हमने स्टीव को भी हरा दिया। मे बी अभी ये थोड़ा बहुत ट्रेंड अप करके फिर जाएगा चैलेंज करने के लिए, ऐसा कुछ तो बोल रहा होगा। ओह प्रोफेसर बैरेट पोकेडेक्स के बारे में। ओके ओके, तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो में मेरे साथ जुड़ने के लिए। अगली बार हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे और हमारी जर्नी में आगे बढ़ेंगे। अगर आपके पास कोई भी सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर देना। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो पे एक लाइक कर देना। अगर मेरे चैनल पर आप नए हो, अगर मेरा कंटेंट आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो मिलता हूँ आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अलविदा।